दोस्तों नमस्कार, यहाँ बात करते हैं योग आयुर्वेद स्वास्थ्य के बारे में। किस प्रकार से अपने आहार विहार को ठीक रखकर, संतुलित रखकर रोग मुक्त रहा जाए, सुखमय जीवन जिया जाए। मैं डॉक्टर मनमोहन लखेड़ा आज बात करूँगा ग्रीष्म ऋतु के आहार विहार के बारे में।
ग्रीष्म ऋतु का आहार विहार। आयुर्वेद के अनुसार ग्रीष्म ऋतु आदान काल का तृतीय व अंतिम ऋतु है। यह भारतीय महीनों के हिसाब से जेष्ठ आषाढ़ एवं अंग्रेजी महीनों के हिसाब से मई के मध्य से जुलाई के मध्य तक होता है। इस ऋतु में सूर्य की किरणें अन्य ऋतुओं की अपेक्षा बहुत तेज होती है। पूरा वातावरण सूर्य की तीव्रता के कारण सूखा रुक्ष हो जाता है। पृथ्वी गर्म हो जाती है, जिस कारण पानी तक के स्रोत सूख जाते हैं। पूरा वातावरण गर्मी के कारण जलता हुआ नजर आता है। छोटे पेड़ पौधे, घास, बेल सब सूख जाते हैं। बड़े पेड़ों से भी पत्ते झड़ जाते हैं। इस कारण इस ऋतु में बहुत गर्मी होने से मानव का शरीर अन्य प्राणियों के शरीर के साथ बहुत कमजोर हो जाता है। सब ऋतु में सबसे कमजोरी इसी ऋतु में आती है। सब प्राणी इस सब प्राणी एवं मानव गर्मी से व्याकुल हो जाते हैं। गर्मी से हर अंग प्रत्यंग से पसीना आने लगता है। अत्यधिक पसीना निकलने से शरीर में पानी एवं पोषक तत्वों की कमी होने लगती है, जिससे बेहोशी एवं बहुत ज़्यादा पानी की कमी होने से मृत्यु तक हो जाती है। इस ऋतु में बहुत गर्मी के कारण ही लू लगता है, जो जानलेवा तक साबित होता है। इस ऋतु में दिन भर सूर्य की तेज किरणों के कारण गर्मी होने से सायंकाल बहुत सुंदर रमणीक होता है। दिन भर की गर्मी के कारण शाम को ठंडा होने के कारण पूरा वातावरण नया जीवन संचार होने लगता है। और हो सके तो इस ऋतु में सुबह सूर्य निकलने से पहले जल्दी उठकर खाली पेट घूमना, हल्के व्यायाम करना, योग, ध्यान, प्राणायाम आदि करना चाहिए, जिससे शरीर मजबूत बना रहे। और सुबह की शुद्ध हवा लेने से शरीर मजबूत बन जाता है, जो कि दिन भर की गर्मी को भी सहन करने योग्य हो जाता है। गर्मी के कारण शरीर में पानी, पोषक तत्वों एवं स्नेह की कमी हो जाती है। इसलिए इस ऋतु में मीठे, ठंडे, रसीले एवं स्निग्ध भोजन व पेय पदार्थों का सेवन करना चाहिए। मीठे, हल्के, सुपाच्य पदार्थ जैसे साग में परवल, लौकी, खीरा, ककड़ी, करेला, छिलके वाली दाल पाचन क्रिया एवं स्वास्थ्य के लिए अच्छी होती है। भोजन में बासमती या कोई भी अच्छे चावल का भात, मसूर की दाल, अरहर की दाल, दही, छाछ, लस्सी तथा मौसमी फल रहे तो सर्वोत्तम है। इसके अलावा दिमाग और एवं शरीर को ठंडा रखने के लिए नींबू, ठंडाई, कच्चे आम का पन्ना, गुलकंद, लस्सी, सत्तू, प्याज आदि का नियमित सेवन गर्मी के दौरान करना चाहिए। बाहर गर्मी धूप से आने के बाद तुरंत ठंडा पानी नहीं पीना चाहिए। कोल्ड ड्रिंक्स आदि जो विभिन्न प्रकार के आधुनिक पेय है एवं बहुत ज़्यादा ठंडा फ्रीज में रखे यह सभी पेय पदार्थ स्वास्थ्य के लिए बहुत नुकसानदायक है। किसी भी प्र, किसी भी कार्य के लिए बाहर निकलने से पहले भरपूर मात्रा में पानी पीकर निकलना चाहिए। शिकंजी, आम का पन्ना, इमली का पन्ना आदि पीकर ही बाहर धूप में निकलना चाहिए। इससे लू का प्रभाव नहीं होता और अगर हो सके तो जौ और चने का सत्तू का सेवन करना सबसे अच्छा है। अधिक गर्मी के प्रभाव से शरीर में पानी की कमी या पानी गंदा होने से लू लगना, दस्त होना, नाक से खून आना, पीलिया, खून के दस्त आदि संक्रामक बीमारियाँ फैलती है। इससे बचने के लिए पानी को खौलाकर ठंडा कर पीना चाहिए। लू लगने पर पानी में नींबू, चीनी, नमक मिलाकर पीना चाहिए। दिन में हवादार या वातानुकूलित एसी कमरों में सोना चाहिए और रात को बाहर छत में एवं खुली जगह में शीतल हवा में सोना चाहिए। गर्मी में किसी भी प्रकार का नशा एवं शराब आदि का सेवन नहीं करना चाहिए। शराब से लीवर की बीमारियाँ उत्पन्न होती है एवं शरीर की शक्ति के अनुसार काम करना चाहिए। गर्म प्रकृति एवं ज़्यादा नमक, चटपटे पदार्थ का सेवन बिल्कुल नहीं करना चाहिए तथा लाल मिर्ची, मिठाई, चाय, कॉफ़ी आदि को भी नहीं लेना चाहिए। शरीर की सफाई रखनी चाहिए। पसीने के कारण अनेक प्रकार के त्वचा रोग हो जाते हैं। गर्मी के कारण तन मन व्याकुल रहता है, इसलिए मीठे प्राकृतिक खाद्य पदार्थों एवं पेय, तरल एवं स्निग्ध मिश्री, गाय का दूध, पानी, शरबत आदि को लेना चाहिए। भोजन हमेशा ताज़ा एवं हल्का एवं भूख से कम करना चाहिए। भोजन हमेशा शांत चित्त होकर एवं भली प्रकार चबा चबा कर करना चाहिए, इससे भोजन जल्दी पचता है। उपरोक्त सभी नियमों को अपनाकर हम इस ऋतु में सुखी स्वस्थ बने रह सकते हैं। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। देखते रहिए Lakhera Ayurveda को और लेते रहिए स्वास्थ्य आयुर्वेद योग संबंधी जानकारियाँ।